नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हम आज बात कर रहे हैं अभी हाल ही में रिलीज़ हुई web series gullak, जिसका सीज़न थ्री अभी Sony Liv O T T platform पर आया है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, gullak जो कि एक web series है, उसका ये तीसरा सीज़न अभी SonyLIV पर आया है। इससे पहले इसका सीज़न वन और सीज़न टू 2019 और 2020 में आए थे। कोरोना के बाद ये इसका सीज़न आना था, परंतु थोड़ा लेट हो गया है। अगर आपने इसका सीज़न वन और सीज़न टू नहीं भी देखा है और आप इसका सीज़न तीन अगर अभी SonyLIV पर देखते हैं तो भी आपको इसमें देखने में, समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये एक मध्यम वर्गीय परिवार की कहानी है जिसमें कि एक मध्यम वर्गीय परिवार किस प्रकार से अपने सीमित साधनों के में होते हुए भी एक खुशहाल ज़िंदगी जीने की कोशिश करता है, साथ ही साथ अपने सम्मानजनक स्थिति में रहने की कोशिश करता है। उसकी ही ये कहानी है। आप इस कहानी से अपने आप को जुड़ता हुआ पाएंगे, ऐसा पाएंगे कि आप कोई सिनेमा या कोई अलग से बनाई हुई बहुत super duper hit web series नहीं देख रहे, परंतु आपके जीवन में होने वाली घटनाओं को ही आईना दिखाया गया है, जो शायद आपने अपने जीवन में भी कभी ना कभी महसूस करी होंगी या अपने जीवन के आसपास कहीं ना कहीं इन कहानियों को भी आपने देखा होगा। इसमें कलाकारों की बात करी जाए तो हैं मुख्य रूप से कलाकार हैं Geetanjali Kulkarni, Vaibhav Raj Gupta, Harsh Mayar, Jameel Khan और Sunita Rajwar. कहानी को लिखा है दुर्गेश सिंह और विदित त्रिपाठी ने। कहानी के निर्देशक हैं पलाश वासवानी। इसके प्रोड्यूसर हैं अरुणव कुमार। ओटीटी प्लेटफॉर्म है SonyLIV और TVF प्रोडक्शन के द्वारा इसको प्रोड्यूस किया गया है। मोटे मोटे अगर कहानी की बात करी जाए तो ये मध्यम वर्गीय परिवार की दास्तान है। इसके परिवार के मुखिया हैं Santosh Mishra और उनके ही आसपास ये कहानी घूमती है। Santosh Mishra यानी कि Jameel Khan, उनकी पत्नी Shanti Mishra यानी Geetanjali Kulkarni, उनका बड़ा बेटा Annu Mishra यानी Vaibhav Raj Gupta और छोटा बेटा Aman Mishra यानी कि Harsh Mayar. यह सब एक साथ भोपाल में एक साथ रहते हैं। Santosh Mishra यानी Jameel Khan बिजली विभाग में एक बाबू हैं। उनकी एक लिमिटेड सैलरी मिलती है और एक मिडिल क्लास उनका घर है। घर भी बहुत साधारण सा है, जो हमारे आपके जैसा ही है, जिसमें दो चार कमरे हैं, बामुश्किल एक एसी लगा है, एक छोटा सा टीवी है, बैठक का कमरा है, छोटा सा किचन है और घर की एक छत है, जिसको देख के आपको लगेगा कि ये शायद आपके ही परिवार के किसी सदस्य का या हो सकता है आपका ही घर हो। इस सीज़न में खासियत ये रही कि इनके जीवन के अगले पड़ाव के बारे में चर्चा करी गई है, जब जो छोटा बेटा Aman Mishra है वो दसवीं में टॉप करता है, उसे अच्छे स्कूल में दाखिला दिलाना है। वहीं Annu Mishra अब बड़ा हो गया है और वह अपनी तनख्वाह से घर के खर्च में हाथ बटाना चाहता है। उसकी नौकरी लग गई है। पिछले सीज़न में हमने देखा था कि वह थोड़ा सा भटक गया था और वह राजनीति में आगे बढ़ना चाहता था, परंतु उसको समझ में आ गया कि ये राजनीतिक चोचलों से कुछ होने जाने वाला है नहीं, और अब वो अपनी नौकरी के ढूंढते हुए उस पर सिंसियर तरीके से काम करना चाहता है, वह अपने शौक़ पूरा करना चाहता है। कहानी में अगर आगे बात करी जाए तो इस बार बताया गया है कि पहले एपिसोड में कि कैसे जो छोटा बेटा अमन है वो टॉप करता है, उसके लिए एक अच्छे स्कूल में एडमिशन दिलाना है, परंतु पैसे की तंगी रहती है। इस जगह Annu Mishra जो बड़ा बेटा है Vaibhav Raj Gupta, वह अपने शौक़ तो पूरा करना चाहता है, परंतु परिवार पे आई जिम्मेदारी और छोटे भाई की पढ़ाई के देखते हुए वह अपने शौक़ों का बलिदान दे देता है और परिवार के कंधों में कंधा मिलाकर जिम्मेदारी निभाने की कोशिश करता है। हालांकि समस्याएं ख़त्म नहीं होती हैं और कुछ ना कुछ समस्याएं आती हैं और बड़ी समस्या तब आती है जब Santosh Mishra यानी कि Jameel Khan जो कि परिवार के मुखिया हैं, कुछ कारणों से उनकी नौकरी चली जाती है और उनके परिवार पे समस्या आ जाती है और उसके बाद वो इन समस्याओं से कैसे बाहर निकलते हैं, किस प्रकार उनके परिवार और अड़ोसी पड़ोसी उनका मजाक भी उड़ाते हैं और उनका सपोर्ट भी करते हैं, यह इस सीरीज़ को देखने वाली बात होगी जो आपको इस सीरीज़ में देखना चाहिए। ये आपको गुदगुदाएगी भी और आपको अपने आप से जुड़ती हुई भी महसूस होगी। परिवार के आर्थिक हालत बिगड़ते भी हैं, सुधरते भी हैं, ये देखकर आपको रोमांच भी लगेगा। ये एक बेहतरीन प्रोडक्ट कहा जा सकता है। इसकी समीक्षा के बारे में कहा जाए तो आपको ऐसा लगेगा कि आप भी Mishra family का एक हिस्सा हैं जो इनकी ज़िंदगी से जुड़ जाते हैं और आपको लगता है कि शायद Mishra परिवार के साथ होने वाली घटनाएं कभी ना कभी आपके साथ भी हुई होंगी। कभी ना कभी आपने भी स्कूल में एडमिशन लेने की कोशिश करी होगी एक बड़े स्कूल में, परंतु किसी कारण से आप एडमिशन नहीं ले पाए होंगे, या आपकी जब नौकरी लगी होगी और पहली तनख्वाह तो आने वाली होगी जिसमें आप अपने अरमान पूरे करना चाहते होंगे, चाहे वो एक बहुत महंगा जूता हो या बहुत महंगा मोबाइल हो या अपनी मोटरसाइकिल हो, परंतु परिवार की जिम्मेदारी और परिवार की ज़रूरतों के आगे आपने अपनी खुद की जो कहना चाहिए आपकी इच्छाएं थी उनको छोड़कर आपने अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने के ठानी और अपनी तनख्वाह से अपने परिवार की जिम्मेदारी पूरी करी, जिसका गर्व आपको महसूस हुआ होगा। निर्देशन की बात करी जाए तो पलाश वासवानी ने एक अच्छा सधा हुआ निर्देशन दिया है। निर्देशक में कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि आपको कहानी अचानक से जुड़ती हुई है, एक तारतम्यता, एक कंटिन्यूटी बनी हुई है। कलाकारों की परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो Geetanjali Kulkarni जो कि माँ के रोल में है, वो परिवार का एक कहना चाहिए मुख्य स्तंभ है जो सबको साथ लेके चलती है, साथ ही साथ अड़ोस पड़ोस में भी अपनी धाक जमाती हैं और अड़ोसी पड़ोसियों से भी मिलजुल कर रहती हैं। इनके किरदार को देख के लगेगा कि ये शायद आपकी माताजी या आपकी बहन या कोई ऐसा महिला किरदार आपके जीवन में भी होगा जो इस प्रकार से जिम्मेदारी पूर्वक घर की सभी जिम्मेदारी निभाती हैं। इसके अलावा Vaibhav Raj Gupta बड़े भाई और Harsh Mayar छोटे भाई की भूमिका में अगर देखा जाए तो छोटे-छोटी बातें और छोटे-छोटे जो इनके डायलॉग्स हैं जिसमें इन्होंने कॉमेडी भी करी है और बड़ी बात को व्यंग्य के तरीके से व्यक्त किया है, बहुत ही सधा हुआ लगता है। Jameel Khan जो कि परिवार के मुखिया के रूप में है, Santosh Mishra का किरदार निभाया है। उनके कैरेक्टर के बारे में बात करी जाए तो बहुत ही सधा हुआ कैरेक्टर है और आपको देख के लगेगा कि ये आपके घर के आसपास का ही कोई कैरेक्टर हो सकता है जो एक मिडिल क्लास फैमिली का मुखिया है और अपने साथ अपने परिवार की सभी ज़रूरतें पूरी करते हुए आगे बढ़ रहा है। Vaibhav Raj Gupta जो कि Annu Mishra का कैरेक्टर है वो काफ़ी अच्छा निभाया है। इस पर अगर दो मिनट बात करी जाए तो बॉडी लैंग्वेज से देख के उनका हर डायलॉग काफ़ी कहना चाहिए सुधर कर है और ऐसा लगता है कि ये घर के एक बड़े बेटे के रूप में जिम्मेदारी पूर्वक अपना किरदार निभाते हैं। और जो हॉस्पिटल वाला सीन है जहाँ पे कि परिवार के मुखिया Jameel Khan की वो भर्ती किया जाता है, उस वक्त ऐसा लगता है कि Annu Mishra का किरदार निखर कर सामने आया है। कुल मिलाकर अगर बात करी जाए तो gullak season 3 एक मस्ट वॉच web series है। इसको आप वीकेंड पे अपने पूरे परिवार के साथ भी एक बार में देख सकते हैं या किश्तों किश्तों में एक एक एपिसोड भी अगर आप देखेंगे तो ऐसा नहीं लगेगा कि आपको कुछ छूट रहा है। ये फैमिली सीरीज़ है, आप इसमें कोई भी अश्लीलता या कहना चाहिए गलत डायलॉग्स नहीं है और आप इसको बैठ के इंजॉय कर सकते हैं। समय का आपको पता ही नहीं चलेगा। ये हिंदुस्तानी मिडिल क्लास की कहानियाँ जो छोटे पर्दे पर आती हैं, चाहे हम लोग जो दूरदर्शन पर आया या कहानी घर घर की जो स्टार प्लस पर आया, उसी ट्रेंड में बनी हुई एक काफ़ी अच्छी सीरीज़ है। परंतु इसमें तड़क भड़क कम है। जो स्टार प्लस या अन्य चैनलों पे बड़ी तड़क भड़क वाली कहानियाँ आती हैं, बड़े बड़े सेट होते हैं, बहुत लाइटिंग होती है, वैसा नहीं है। सेट को भी देखकर आपको लगेगा कि एक मिडिल क्लास फैमिली का आम सा घर है जिसमें तार लटक रहे हैं, एसी है, पंखा ख़राब है, शायद खिड़कियाँ टूटी हुई हैं और एक साधारण सा किचन है जिसमें बहुत बड़ा ज़्यादा सामान नहीं है, परंतु फिर भी देखकर आपको ऐसा लगेगा कि आपके घर से मिलता जुलता है। घर की छत पर सूखती हुई लाल मिर्च भी दिख जाएगी और किचन में दिखता हुआ छोटे मोटे इक्विपमेंट्स भी आपको दिखेंगे। तो इसको हम यहीं पे समाप्त करते हैं। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जुड़ने के लिए धन्यवाद।